हेलो दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपको अपने इस यूट्यूब चैनल ITI Vibes पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे वर्ण। वर्ण क्या है, वर्ण किसे कहते हैं। क्योंकि जैसे कि आप JSSC के जो एग्ज़ाम होते हैं उनमें जो है हिंदी लैंग्वेज जो है, हिंदी लैंग्वेज आपका अगर है तो आपको बहुत ज़रूरी है जानना और पढ़ना वर्ण। तो वर्ण के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और वर्ण क्या है, किसे कहते हैं, इसको, इसका जो है क्या परिभाषा, इसके बारे में हम लोग जो है थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले थोड़ा सा आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, सामने बेल का आइकन से प्रेस कर लेंगे। वर्ण किसे कहते हैं, पिछले वीडियो में हम लोग जो है आ, वीडियो शेयर किए हैं आप लोगों से, जो कि पिछली वीडियो में भी हिंदी के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं ताकि आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो। तो आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वर्ण से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। तो चलते हैं सीधा टॉपिक पे। यहाँ पे वर्ण क्या, वर्ण के बारे में तो यहाँ पे नंबर क्वेश्चन नंबर वन पे देख सकते हैं। यहाँ पे भाषा की सबसे छोटी इकाई, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। यहाँ पे option A B C D आपके पास रहेगा और यहाँ पे ए पे दिया गया है शब्द, बी पे दिया गया है वर्ण, सी पे दिया गया है स्वर और डी में दिया गया है व्यंजन। तो इसमें से कौन सा सही होगा, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्ण। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है। राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग क्वेश्चन पे। यहाँ पे हिंदी में मूलतः कितने वर्ण है, हिंदी में मूलतः कितने वर्ण है आपसे पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू पे दिया, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 46। हिंदी में मूलतः कितने वर्ण होते हैं ना, 46 वर्ण होते हैं। एक्चुअली हम लोग को ज़्यादा डीपली नहीं जाना है, हम लोग को तैयारी करना है, तो हम लोग को एग्ज़ाम में बैठना है, एग्ज़ाम पास करना है, उसके हिसाब से हम लोग को टारगेट चलना है, टारगेट में चलना है। क्योंकि ऐसा कोई बात नहीं कि हिंदी में हम लोग जो है अच्छे से एकदम क्लियरली जो है आपको डीपली में घुसना है, ऐसा कोई बात नहीं। आपको सिर्फ मेन पॉइंट पढ़ना है जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, जो ज़रूरी है वही आपको करना है, ज़्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे हम लोग। हिंदी भाषा में वो कौन सी ध्वनियाँ हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती है। हिंदी भाषा में वो कौन सी ध्वनि है जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्वर। स्वर आपका राइट आंसर होगा, जो कि ध्वनि है जो कि स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर पे चलेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर फोर पे आ गए हैं, सॉरी हाँ। संयुक्त को छोड़कर, संयुक्त को छोड़कर हिंदी में मूल वर्णों की संख्या कितनी है, आपसे पूछा जाएगा। संयुक्त इस त, इस तरह का आपको जो है क्वेश्चन रहेंगे आपका। और संयुक्त को छोड़कर हिंदी में मूल वर्णों की संख्या कितना है, क्वेश्चन नंबर चार पे ध्यान दीजिएगा। तो इसमें ए दिया गया थर्टी सिक्स, बी में दिया गया फिफ्टी टू, सी में फोर्टी एट और डी में फोर्टी फोर। तो राइट आंसर हो जाएगा option number D, forty four आपका राइट आंसर इसमें होगा। फाइव पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे दिया गया है कि आ, स्वर के जो है, स्वर किसे कहते हैं, यहाँ पे स्वर किसे कहते हैं फाइव नंबर पे। तो यहाँ पे जिनका उच्चारण लघु और गुरु में होता हो, जिनका उच्चारण बिना अवरोध अथवा विघ्न बाधा का होता हो, जिनका उच्चारण स्वर के स्वर की सहायता से होता हो, जिनका उच्चारण नाक और मुंह से होता हो। देखिए स्वर किसे कहते हैं, इसमें थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर होगा सबसे पहले बी होगा इसका राइट आंसर। अब इसको थोड़ा हम लोग और थोड़ा सा रिपीट करते हैं। जिनका उच्चारण बिना अवरोध अथवा विघ्न बाधा का होता है उसे ही जो है स्वर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में चलेंगे हम लोग। हिंदी में स्वरों को कितने प्रकार होते हैं? हिंदी में स्वरों के कितने प्रकार होते हैं? स्वर जो है वो कितने प्रकार के होते हैं हिंदी में? क्वेश्चन नंबर सिक्स में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, तीन होते हैं। नीचे चलेंगे हम लोग। ज़्यादा मैं फिर से बताना चाहता हूँ, ज़्यादा हम लोगों को डीपली में नहीं जाना है, सिर्फ ध्यान देना है क्वेश्चन को। सात नंबर पर देख सकते हैं हिंदी वर्णमाला में आ और आ क्या है, आ और आ क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर होगा सी, आयोग वाह, आयोग वाह इसका राइट आंसर होगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दिया गया है जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है, जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है वो क्या कहलाता है। एट नंबर क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लुत स्वर। इसका राइट आंसर बी आपका सही होगा। इसमें हम लोग हिंदी का जो क्वेश्चन अभी वर्ण से रिलेटेड कर रहे हैं, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन इसमें से लिए हैं, जो कि आशा करता हूं कि आप लोगों को जो है कुछ ना कुछ हेल्प इसमें जरूर मिलेगा। टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन हम जो इसमें अभी लेके आए हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे। यहाँ पे नाइन पे देखेंगे हम लोग, तो यहाँ पे देख सकते हैं निम्नलिखित में निम्नलिखित में कौन सा स्वर नहीं है। इसमें आपको है छांटने के लिए बोला जाता है, इसमें जो शब्द दिया जाता है उसमें आपको बोला जाएगा कि निम्नलिखित में कौन सा स्वर नहीं है। इस तरह का आपको क्वेश्चन रहेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन, तो यहाँ पे देख सकते हैं अ उ ए यहाँ पे दिया गया, यह दिया गया है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, राइट आंसर डी आपका यहाँ पे होगा। क्वेश्चन नंबर टेन पे चलेंगे। उच्चारण के समय, उच्चारण के समय जीभ की स्थिति के अनुसार, जब हम लोग कुछ बोलते हैं उच्चारण, उच्चारण के समय जीभ की स्थिति के अनुसार स्वरों के कितने भेद किए जाते हैं? टेन का। तो इसका राइट आंसर का option number B, option number B जो है तीन इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे हम लोग। वो ध्वनियाँ जो स्वरों की सहायता के बिना, वो ध्वनियाँ जो स्वरों की सहायता के बिना उच्चारित नहीं हो सकती, क्या कहलाती है? इलेवन नंबर पे ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यंजन सी। सी में जो व्यंजन है यही आपका राइट आंसर होगा। ये भी क्लियर हो गया। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग। यहाँ पे देख सकते हैं निम्न में से एक स्पर्श व्यंजन, इसमें से कौन सा, इनमें से कौन सा है, आपको शब्द दिया रहेगा, इसमें से आपको जो है राइट आंसर आपको करना होगा, जो कि निम्नलिखित में एक स्पर्श व्यंजन जो है कौन सा है। ए में स देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए ए में जो दिया गया है स दिया गया है, और बी में छ दिया गया है, सी में ल है, डी में ह। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। मैं फिर से आपको क्वेश्चन को दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे निम्नलिखित में एक स्पर्श व्यंजन जो है आपका यहाँ पे छ होगा। नीचे चलेंगे हम लोग, नीचे में देख सकते हैं आप, यहाँ पे दिया गया है हिंदी व्याकरण के अंतिम पंच पंचमाक्षरों के उच्चारण स्थान क्या है। हिंदी व्याकरण के अंतिम पंचमाक्षरों के उच्चारण स्थान क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुनासिक। इसका राइट आंसर होगा अनुनासिक। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। स स स और ह व्यंजन क्या है? देखिए स स स और ह व्यंजन क्या है फोर्टीन का। इसका आपको राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उसमें है। इसका राइट आंसर हो जाएगा उस, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे हम लोग। उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ है इसमें से जो है किसमें से, इसमें कौन सा जो है दिया गया ऑप्शन नंबर में उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ, हुआ है। फिफ्टीन पे ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा सी, पढ़ाई में उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ है पढ़ाई में। सिक्सटीन पे चलेंगे हम लोग। यहाँ पे छ, त्र और ज्ञ की गणना स्वतंत्र वर्णों में वर्णों में नहीं होती। छ, त्र और ज्ञ की गणना स्वतंत्र वर्णों में नहीं होती। क्यों, क्यों नहीं होती? तो क्योंकि क्यों नहीं होती इसके बारे में हम लोग देखेंगे। सिक्सटीन पे ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन ए दिया गया ये संयुक्त व्यंजन है। बी में इनका प्रयोग केवल तत्सम शब्दों में ही होता है। सी में ये व्यंजन अर्ध अर्ध स्वर माने गए हैं, ये पूर्णतः स्वतंत्र व्यंजन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। ये संयुक्त व्यंजन है, संयुक्त मिलकर जो है बना हुआ होता है उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं। मिलकर जो है ये संयुक्त व्यंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे हम लोग। हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी है? फिर से दिया गया है हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी है, सेवन पे ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर होगा थर्टी थ्री। नीचे चलेंगे हम लोग।
स, हम लोग मुंह से बोलते हैं स, स ध्वनि का उच्चारण स्थान। तो हम ये जो उच्च, जो आपको उच्चारण जो है, आपका ध्वनि जो है, स ध्वनि का जो उच्चारण हो रहा है, आपको जो यहाँ पे किस में से आ रहा है, आपके बॉडी के। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि मुंह से हम लोग बोलते हैं, लेकिन मुंह का भी कई पार्ट्स होते हैं। तो एटीन में ध्यान दीजिएगा, स ध्वनि का उच्चारण स्थान आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक, एक, एक राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा बी, तालव्य से, जो हमारे जीभ के ऊपर जस्ट रहते हैं ऊपर, है ना, इसको तालव्य बोलते हैं या तालु भी हम लोग बोलते हैं अपने थोड़े से मोटे भाषा में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, तालव्य में, ताल जो जीभ के ऊपर रहता है उससे निकलता है स। आप कोशिश कीजिएगा तो आपको स जो है, जीभ जो है स, तो वो तालव्य से ही निकलता है। तो स ध्वनि का उच्चारण स्थान हो जाएगा तालव्य, राइट आंसर बी। नाइनटीन पे चलेंगे हम लोग, और ये आप देख रहे हैं एटीन का जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको हर एक एग्जाम में जो है हिंदी का, स्पेशल हिंदी का जो लैंग्वेज का रहता है जो है, आपको जो है इसमें से बहुत सारे जो है मुंह का जो पार्ट्स का नाम जो दिया जाएगा और वो, वो पूछा जाएगा कि ये ध्वनि किससे होकर निकलता है, किससे है ना जो ध्वनि है उच्चारण होता है। नाइनटीन पे चलेंगे हम लोग। देखिए फिर, फिर उसी टाइप का जो है क्वेश्चन आ गया, त थ द ध स, त थ द ध स आदि का उच्चारण स्थान क्या है। नाइनटीन में ध्यान दीजिएगा। तो ये देखिए दंत, दांत, आपका राइट आंसर होगा बी। सबसे पहले आपका राइट आंसर होगा बी, दांत। तो ये दंत दिया गया है, तो आपका जो है त थ द ध स आदि का उच्चारण दांत से होता है। हम लोग त थ तो बोलेंगे तो ये दांत से जो है उच्चारण निकलता है। आज का लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी तक, जैसे हम, हम लोग पहले ही आ, बोल चुके हैं कि आज टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे हिंदी का, तो आज का लास्ट क्वेश्चन रहेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जिन व्यंजनों के उच्चारण में दोनों ओष्ठों द्वारा श्वास का अवरोध होता है वो क्या कहलाता है। जिन व्यंजनों के उच्चारण में दोनों ओष्ठों द्वारा श्वास का अवरोध होता है वो क्या कहलाता है। ट्वेंटी भी ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर होगा बी, ओष्ठीय व्यंजन। क्या बोलेंगे हम लोग, ओष्ठीय व्यंजन इसको बोलेंगे। इसका राइट आंसर होगा बी। तो आज के वीडियो हम लोग यहीं पे लास्ट करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में वर्ण से रिलेटेड जो क्वेश्चन रहेंगे ट्वेंटी वन से करवाएंगे। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको कुछ हेल्प मिला होगा, आप ज़रूर इससे वीडियो का लाभ लें। तब तक मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ इसी तरह। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।